नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल Exam Learner में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित UPPCS exam 2022, जो कि 12 जून 2022 को यह एग्ज़ाम प्रस्तावित है, तो इसके लिए हम लोग देखेंगे आज उत्तरप्रदेश करेण्ट अफेयर्स के टॉप 50 क्वेश्चंस को। तो वीडियो को आप लोग लाइक शेयर कर दीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिलता रहे। और पीडीएफ इसका हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दे दिया गया है, वहां से ज्वाइन करके आप पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों Unacademy पे यदि आप यूपीपीएससी या यूपी ट्रिपल एस सी किसी भी एग्जाम की आप प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आप Unacademy लर्निंग प्लेटफॉर्म से जुड़ के अपनी तैयारी कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको Unacademy का लर्निंग ऐप इंस्टॉल करना होगा। इंस्टॉल करने के बाद अपने मोबाइल नंबर से आप साइन अप लॉगिन करेंगे। उसके बाद आप अपने गोल को सेलेक्ट करेंगे, गोल यानी कि आप किस एग्जाम की जो है प्रिपरेशन करना चाहते हैं। फिर उसी से रिलेटेड वीडियो आपको जो है सामने देखने को मिलेगा और आप जो है नीचे subscription लेकर जो है आप अपने वीडियो को देख सकते हैं और तैयारी कर सकते हैं। तो इसके लिए जो है आप हमारे यदि आप referral code यूज करते हैं Exam Learner referral code ये आप यूज करेंगे तो 10% का आपको एडिशनल वहाँ पे discount मिल जाएगा, यानी कि जो भी फीस होगा उनमें आपको 10% का ये एडिशनल आपको उससे discount हो जाएगा। तो ये referral code आप यूज कीजिएगा। Unacademy ज्वाइन करने के एडवांटेज आप देख सकते हैं। UPPSC subscription की कीमत में जो है बहुत जल्द जो है बढ़ेगी, 1 अप्रैल से जो है 10% जो है आपका इंक्रीज़ हो जाएगा, यहाँ पे देख सकते हैं आप। तो 31 मार्च जो है लास्ट डेट है, तो यदि आप subscription लेना चाहते हैं तो आप ले सकते हैं। और हमारा referral code आप यूज कीजिएगा यहाँ पे Exam Learner, और आपको 10% वहाँ पे discount भी मिल जाएगा। ऑफर जो है प्राइस अभी जल्द ही यानी कि 31 मार्च तक है, एक्सपायर होने वाला है। यूपी ट्रिपल एस सी लेखपाल का अभी जो है बैच शुरू किया गया है, वीडियो का बैच है, UP Police Constable। तो इन सब बैच से जो है आप जुड़ना चाहते हैं तो जुड़ सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दिया गया है। कॉम्बो ऑफर भी चल रहा है और UPPSC prelims exam GS paper first का जो है टेस्ट सीरीज भी आप ज्वाइन करना चाहते हैं कर सकते हैं। लोअर पीसीएस प्रीलिम एग्जाम का मॉक टेस्ट है, ज्वाइन कर सकते हैं। लेखपाल मॉक टेस्ट है, पुलिस कांस्टेबल मॉक टेस्ट है और जो है यूपी ट्रिपल एस सी बीडीओ का टेस्ट सीरीज है। तो जो भी बैच कोर्स है आप जुड़ना चाहते हैं जुड़ सकते हैं Unacademy लर्निंग ऐप से और अपनी तैयारी को आप बेहतर कर सकते हैं। और आप जो है टेलीग्राम पे भी Unacademy यूपीपीएससी और यूपी ट्रिपल एस सी जो है ज्वाइन कर सकते हैं, जिससे आपको जो वहाँ पे डिटेल मिलता रहेगा। तो दोस्तों आज का जो पहला प्रश्न है, 10 मार्च 2022 को घोषित उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव परिणाम में सर्वाधिक सीटें किस पार्टी को प्राप्त हुई हैं?
तो सर्वाधिक सीटें भाजपा को मिली हैं, ये विकल्प यहाँ पे सही हो जाएगा। और जो दूसरा प्रश्न है आपका, हाल ही में पूसा कृषि विज्ञान मेला 2022 कहाँ पर आयोजित किया गया है? तो ये दिल्ली में आयोजित किया गया है पूसा कृषि कृषि विज्ञान मेला। और तीसरा प्रश्न है, किस ऑपरेशन के तहत भारत सरकार ने यूक्रेन में फंसे भारतीय छात्रों व नागरिकों को सुरक्षित निकाला है? तो ऑपरेशन गंगा के तहत भारत सरकार ने यूक्रेन में फंसे भारतीय छात्रों को और नागरिकों को जो है सुरक्षित वापस भारत लाया है। चौथा प्रश्न है, वह भारतीय क्रिकेट खिलाड़ी जो हाल ही में 100 टेस्ट मैच खेलने वाला देश का बारहवां खिलाड़ी बन गया है, तो वो है विराट कोहली। बी विकल्प सही हो जाएगा। पांचवा प्रश्न है, उत्तर प्रदेश के किस शहर में हाल ही में साहित्य सम्मेलन का तिहत्तरवां वार्षिक अधिवेशन आयोजित किया गया है? तो ये प्रयागराज में आयोजित किया गया, ये विकल्प यहाँ सही हो जाएगा। छठवां प्रश्न है, हाल ही में भगवंत मान ने किस राज्य के मुख्यमंत्री के रूप में इन्होंने शपथ ली है? तो पंजाब के मुख्यमंत्री के रूप में भगवंत मान ने शपथ ली है और ये आप नेता हैं। फिर है सातवां प्रश्न, हाल ही में भारत का पहला digital water data bank aquarium किस राज्य में लॉन्च किया गया है? तो ये कर्नाटक में लॉन्च किया गया है, सी विकल्प सही हो जाएगा यहाँ पे। आठवां प्रश्न है, विश्व गौरैया दिवस हर साल किस तिथि को मनाया जाता है? तो यह हर साल 20 मार्च को विश्व गौरैया दिवस के रूप में मनाया जाता है, सी विकल्प सही हो जाएगा। नौवां प्रश्न, हाल ही में मिस वर्ल्ड 2021 का खिताब जीतने वाली करोलिना बिलावस्का किस देश से संबंधित हैं? तो ये पोलैंड से संबंधित हैं, ये विकल्प सही हो जाएगा। और इन्होंने मिस वर्ल्ड 2021 का खिताब जीता है, नाम जरूर याद रखिएगा, कैरोलिना बिलावस्का, और ये जो है पोलैंड से संबंधित हैं। दसवां प्रश्न, हाल ही में उत्तर प्रदेश की किस या किन महिला महिलाओं को राष्ट्रपति द्वारा नारी शक्ति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो आरती राणा और नीरजा माधव दोनों लोगों को सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। ग्यारहवां प्रश्न, हाल ही में भारत सरकार के किस मंत्रालय द्वारा डीप ओशन मिशन लॉन्च किया गया है? तो पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय के द्वारा डीप ओशन मिशन लॉन्च किया गया है, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। और अगला प्रश्न, हाल ही में चौदहवां भारत जापान वार्षिक शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया है? तो ये नई दिल्ली में आयोजित किया गया है, ये विकल्प सही हो जाएगा यहाँ पे। तेरहवां प्रश्न, आयुध निर्माण दिवस प्रत्येक वर्ष किस तिथि को मनाया जाता है?
तो ये मनाया जाता है 18 मार्च को। बी बी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे। और हाल ही में एयर इंडिया का नया चेयरमैन किसे नियुक्त किया गया है? तो एन चंद्रशेखरन को एयर इंडिया का नया चेयरमैन नियुक्त किया गया है। पंद्रहवां प्रश्न है, हाल ही में उत्तर प्रदेश के किस शहर में सीनियर राष्ट्रीय शतरंज चैंपियनशिप 2022 का आयोजन किया गया है? तो ये कानपुर में आयोजन किया गया, इसका बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। सोलहवां प्रश्न है, हाल ही में भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड, जिसे सेबी कहा जाता है, तो सेबी का नया चेयरपर्सन किसे नियुक्त किया गया है? तो माधवी पुरी बुच को जो है सेबी का नया चेयरपर्सन नियुक्त किया गया है। ये ऑप्शन सही होगा यहाँ। सत्रहवां प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने पहली बार अपनी वार्षिक वित्तीय योजना के हिस्से के रूप में बाल बजट पेश किया है? तो मध्य प्रदेश राज्य सरकार ने पहली बार अपनी वार्षिक वित्तीय योजना के हिस्से के रूप में बाल बजट पेश किया गया है। तो इस तरह भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि बाल बजट किस राज्य सरकार के द्वारा पेश किया गया है? तो मध्य प्रदेश राज्य सरकार के द्वारा। अठारहवां प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री चा श्रमिक कल्याण प्रकल्प नामक एक विशेष योजना की घोषणा की है? तो त्रिपुरा राज्य सरकार ने घोषणा किया है। सी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे। उन्नीसवां प्रश्न है, प्रत्येक वर्ष विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो ये प्रत्येक वर्ष पंद्रह मार्च को विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस के रूप में मनाया जाता है। बीसवां प्रश्न है, हाल ही में उत्तर प्रदेश के अटल बिहारी वाजपेयी इकाना स्टेडियम में भारत श्रीलंका के मध्य टी ट्वेंटी का एक मैच खेला गया। इकाना स्टेडियम कहाँ स्थित है? तो यह लखनऊ में स्थित है। ये ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे। इक्कीसवां प्रश्न, हाल ही में भारत के किस अधिकारी को चीन में राजदूत नियुक्त किया गया है? तो इनका नाम है प्रदीप कुमार रावत। इनको चीन में भारत का जो है राजदूत नियुक्त किया गया है। बाईसवां प्रश्न है, हाल ही में किस मंत्रालय द्वारा जेंडर संवाद की तीसरे संस्करण का आयोजन किया गया है? तो यहाँ पे जो है डी ऑप्शन सही होगा, ग्रामीण विकास मंत्रालय के द्वारा जेंडर संवाद के तीसरे संस्करण का आयोजन किया गया है। तेईसवां प्रश्न है, हाल ही में भारत ने यूक्रेन स्थित अपने दूतावास को किस देश में अस्थायी रूप से स्थानांतरित करने का फैसला किया है? तो पोलैंड में जो है स्थानांतरित करने का फैसला किया है भारत ने। ये ऑप्शन सही हो जाएगा। चौबीसवां प्रश्न है, हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने चार धाम परियोजना के स्वतंत्र प्रभाव का आकलन करने के लिए उच्चाधिकार प्राप्त समिति के अध्यक्ष के रूप में किसे नामित किया है?
तो ए के सीकरी को नामित किया गया है। सी विकल्प यहाँ सही है। पच्चीसवां प्रश्न है, हाल ही में उत्तर प्रदेश कैडर के किस आईएएस अधिकारी को आईआरडीएआई का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो देवाशीष पांडा को आईआरडीएआई का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। ये उत्तर प्रदेश कैडर के जो है आईएएस अधिकारी हैं। छब्बीसवां प्रश्न है, हाल ही में कैटलिन नोवाक को किस देश की पहली महिला राष्ट्रपति के रूप में चुना गया है? काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन हंगरी। हंगरी की पहली महिला राष्ट्रपति के रूप में कैटलिन नोवाक को चुना गया है। सत्ताईसवां प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने सुषमा स्वराज पुरस्कार की घोषणा की है? तो हरियाणा राज्य सरकार ने सुषमा स्वराज पुरस्कार की घोषणा की है। ये ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे। अट्ठाईसवां प्रश्न है, हाल ही में किस भारतीय क्रिकेट खिलाड़ी ने टेस्ट क्रिकेट में केवल 28 गेंदों पर अर्धशतक लगाकर कपिल देव का रिकॉर्ड तोड़ा है? तो ऋषभ पंत ने। सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। उनतीसवां प्रश्न है, हाल ही में जारी विश्व प्रसन्नता रिपोर्ट 2021 में भारत का स्थान कौन सा है? तो भारत का स्थान इसमें है एक सौ छत्तीसवां। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। तीसवां प्रश्न है, हाल ही में उत्तर प्रदेश के किस शहर में अंतर्राष्ट्रीय ध्रुपद मेला का अड़तालीसवां संस्करण आयोजित किया गया है? तो यह वाराणसी में आयोजित किया गया है। ये ऑप्शन सही हो जाएगा। इकतीसवां क्वेश्चन है, हाल ही में भारत में विश्व बैंक के किस प्रमुख को वैश्विक ऋणदाता संस्था की एक प्रमुख एजेंसी का उपाध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो ये है जुनैद कमाल अहमद। बी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे। बत्तीसवां प्रश्न है, हाल ही में किस टेनिस खिलाड़ी ने मैक्सिको ओपन जीतकर अपने करियर का इक्यावनवां खिताब जीता है? इक्यानवेवां है। तो यहाँ पे जो सही हो जाएगा आपका ये ऑप्शन सही होगा, राफेल नडाल ने। तैंतीसवां क्वेश्चन है, हाल ही में केंद्रीय ग्रामीण विकास और पंचायती राज मंत्री गिरिराज सिंह ने मनरेगा के लिए किस ऐप को लॉन्च किया है? तो लोकपाल ऐप लॉन्च किया गया है। किसके लिए? तो मनरेगा के लिए। और किस मंत्रालय के द्वारा? तो केंद्रीय ग्रामीण विकास और पंचायती राज मंत्री हैं गिरिराज सिंह, इनके द्वारा ये ऐप लॉन्च किया गया है। चौंतीसवां क्वेश्चन है, हाल ही में किस महिला क्रिकेट गेंदबाज ने एक दिवसीय यानी कि वनडे मैच में सर्वाधिक 250 विकेट लेने वाली दुनिया की पहली गेंदबाज बनने का कीर्तिमान इन्होंने हासिल किया है? तो इनका नाम है झूलन गोस्वामी और ये भारतीय महिला क्रिकेट टीम के खिलाड़ी हैं। पैंतीसवां प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में हालिया संपन्न विधानसभा चुनाव में कौन सी राजनीतिक पार्टी 111 सीटों पर जीत दर्ज कर दूसरी सबसे बड़ी पार्टी बनी है?
तो है सपा, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। और सपा गठबंधन मिलकर जो है 125 सीट जो है और भाजपा का है 255 सीट। अगला क्वेश्चन आपका, हाल ही में यूरोपीय संघ ने किस देश को शामिल करने की मंजूरी प्रदान की है? तो यूक्रेन को, ये ऑप्शन सही हो जाएगा। हाल ही में यूरोपीय संघ ने जो है यूक्रेन को शामिल करने की मंजूरी दे दी है। और सैंतीसवां प्रश्न देखते हैं, हाल ही में गूगल ने अपनी गूगल प्ले पास सर्विस किस देश में लॉन्च की है? तो ये लॉन्च किया गया है भारत में, ये ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में इकतीसवें दक्षिण पूर्वी एशियाई खेलों की मेजबानी किस देश को प्रदान की गई है? तो ये वियतनाम को प्रदान किया गया दक्षिण पूर्वी एशियाई खेलों की मेजबानी, और ये इकतीसवां दक्षिण पूर्वी एशियाई खेल है। उनतालीसवां प्रश्न है, विश्व वन्यजीव दिवस हर साल किस तिथि को मनाया जाता है? तो तीन मार्च को विश्व वन्य जीव दिवस के रूप में प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है। चालीसवां प्रश्न है, हाल ही में उत्तर प्रदेश की राज्यपाल आनंदीबेन पटेल ने किस वरिष्ठ हिंदी साहित्यकार को Amar Ujala women achievers award से सम्मानित किया है? तो यह है विद्या बिंदु सिंह, ये ऑप्शन सही हो जाएगा। इकतालीसवां प्रश्न देखते हैं, हाल ही में किस राज्य सरकार ने मन्नार की खाड़ी, पाक खाड़ी में डुगोंग के लिए भारत के पहले संरक्षण रिजर्व की स्थापना करने का निर्णय लिया है? तो तमिलनाडु में, ये ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे। बयालीसवां प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने ओम संरक्षण व विकास नीति लागू करने की घोषणा की है? तो राजस्थान राज्य सरकार राज्य सरकार ने, डी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ। अगला प्रश्न है, हाल ही में राष्ट्रपति द्वारा कुल कितनी महिलाओं को 2020 और 2021 के लिए नारी शक्ति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो कुल 29 महिलाओं को, बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा, 2020 और 2021 के लिए नारी शक्ति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। चौवालीसवां क्वेश्चन है, हाल ही में एयरपोर्ट काउंसिल इंटरनेशनल द्वारा वर्ष 2021 के एयरपोर्ट सर्विस क्वालिटी सर्वेक्षण में भारत के कितने हवाई अड्डों को आकार और क्षेत्र के अनुसार सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डे में जगह मिली है? तो छः हवाई अड्डों को, सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। पैंतालीसवां प्रश्न है, हाल ही में उत्तर प्रदेश के किस शहर में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने पल्स पोलियो अभियान का शुभारंभ किया है? तो ये काफ़ी यह आपका महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। तो गोरखपुर में पल्स पोलियो अभियान की जो शुरुआत हुई है वह गोरखपुर से की गई है मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के द्वारा। छियालीसवां प्रश्न है, हाल ही में क्रिकेट के दिग्गज स्पिनर शेन वार्न का बावन वर्ष की उम्र में निधन हो गया, वह किस देश के खिलाड़ी थे?
तो वह ऑस्ट्रेलिया के खिलाड़ी थे शेन वार्न। बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा, जिनका भी हाल ही में बावन वर्ष की उम्र में जो है निधन हो गया है। सैंतालीसवां प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य या केंद्र शासित सरकार ने प्रीमियर लीग प्राइमरी स्टार्स परियोजना के तहत खेल शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए ब्रिटिश काउंसिल के साथ साझेदारी की है? तो दिल्ली के द्वारा ये साझेदारी किया गया, ये ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे। अड़तालीसवां प्रश्न है, दूरसंचार विवाद निपटान और अपीलीय न्यायाधिकरण का नया अध्यक्ष हाल ही में किसे नियुक्त किया गया है? तो न्यायमूर्ति डी एन पटेल को, ये विकल्प सही हो जाएगा यहाँ। अगला प्रश्न है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 2022 के उपलक्ष्य में भारत का पहला 100% महिला स्वामित्व वाला औद्योगिक पार्क किस शहर में खोला गया है? तो ये हैदराबाद में खोला गया है। ये भी काफ़ी आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है परीक्षाओं में। और अंतिम प्रश्न ये है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने कौशल्या मातृत्व योजना की शुरुआत की है? तो छत्तीसगढ़ राज्य सरकार के द्वारा कौशल्या मातृत्व योजना की शुरुआत की गई है। सी विकल्प यहाँ पे सही हो जाएगा। तो दोस्तों ये था आपका उत्तरप्रदेश करेण्ट अफेयर्स के टॉप 50 क्वेश्चंस, जो कि आपके आने वाले एग्जाम UPPCS2022 के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो वीडियो यदि अच्छा लगा हो लाइक शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिलता रहे। तो वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।